कैसे हो सभी प्यारे प्यारे छात्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। बिहार में जो है नए आरक्षण के हिसाब से रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं। बीपीएससी नए आरक्षण के हिसाब से रिजल्ट जारी कर रहा है, लेकिन कुछ चीजें अब जो प्रभाव में रहेंगी वो आपको समझ लो एक बार क्या कैसे किस तरीके से चीजें रहेंगी। बिहार में रोस्टर क्लियरेंस हो चुका है बहुत सारी वैकेंसीज में, लेकिन अभी TRE 3.0 में नहीं हुआ है। क्या मुद्दा है, कैसे है, कब तक आप लोगों का रिजल्ट आएगा वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन रिजल्ट अब कैसा आएगा वो एक अलग ही प्रारूप होगा। जितने भी अब रिजल्ट बीपीएससी जारी कर रहा है, अपने रिजल्ट में लिख रहा है कि भाई आरक्षण को लेकर जो है राज्य सरकार द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली में एक एसएलपी दायर की गई है, यानी एक पिटीशन डाली गई है। हाईकोर्ट ने हटा दिया था ना, पहले आरक्षण कम होता था, बिहार सरकार ने ज्यादा दिया, हाईकोर्ट ने हटा दिया, फिर कम हो गया है, तो कम वाले आरक्षण के हिसाब से दे रहे हैं रिजल्ट। लेकिन ये ये कह रहे हैं कि ये जो रिजल्ट है उस आदेश के फलाफल से प्रभावित रहेगा, यानी कि अगर उसमें बाई चांस कुछ बदलाव होते हैं तो रिजल्ट पे भी उसका प्रभाव रहेगा। ये ये पहले ही लिख रहे हैं कि ऐसा ऐसा केस चल रहा है भाई, हम रिजल्ट दे तो रहे हैं। और जो नए रोस्टर क्लियरेंस के हिसाब से है उस हिसाब से इन्होंने रिजल्ट जारी करना शुरू कर दिया है नए आरक्षण के हिसाब से। देखो यहां इन्होंने लिख दिया है 50% के अनुसार जो इनके पास संशोधित रिक्तियां आई हैं उसके हिसाब से रिजल्ट जारी कर रहे हैं। जो पुराने रिजल्ट ये एक दो रिजल्ट जारी कर भी चुके थे उसमें भी संशोधित कर रहे हैं, और जब रिजल्ट आएंगे वो सब भी इस बात के तहत होंगे कि सुप्रीम कोर्ट आरक्षण को लेकर क्या कहता है। अब आते हैं अपने वाली बात पर। ये तो हुई कि रिजल्ट कैसे आएगा। रिजल्ट जितने भी आएंगे वो भाई सुप्रीम कोर्ट के फैसले से बाध्य रहेंगे, वहां हाँ तो हाँ, वहां ना तो ना। अब आते हैं जो TRE 3.0 में प्रोग्रेस चल रही है। अभी तक TRE 3.0 में जो पदों की गणना है, जिलावार जातिगत गणना जो है पदों की, क्योंकि देखो सीट्स क्या होती है ना, मान लिया भाई पटना जिले में 500 सीट है, 500 में कितनी अनारक्षित हैं, कितनी पिछड़े वर्ग की हैं, कितनी एससी एसटी की हैं, कितनी जो है फिजिकल हैंडीकैप के लिए रखी गई हैं, OHPH में कितना डिवाइड होगा, महिलाओं के लिए कितना आरक्षण है, वो सब जिलावार कराया जाता है। वो सारी सीटें बिहार जो शिक्षा विभाग है वो भेजता है बीपीएससी को, और बीपीएससी उसके हिसाब से अपना रिजल्ट जारी करेगा, क्योंकि रिजल्ट तभी जारी किया जा सकता है जब पता होगा किस कैटेगरी में कितनी सीट है। अगर किसी कैटेगरी में ज़्यादा सीट है तो उसकी कट ऑफ कम जाएगी, कम सीट है तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। तो ये अभी तक सिर्फ 9 ही जिलों का हो पाया है, इसमें बाकी जिलों का होने में अभी और 10-15 दिन लगेंगे, और ये प्रक्रिया पिछले कोई लगभग 40 दिन से चल रही है। तो अभी भी इसमें 10 मतलब खैर होने को तो अब सब जगह ही आया है, 10-15 दिन अभी भी लगेंगे।
और उसके बाद 10-5 दिन बीपीएससी भी लेगा। तो मैंने जैसा पहले भी कहा था कि ग्रहण लगा है 3.0 पे भी 4.0 में भी, आरक्षण के चक्कर में दोनों भर्तियां फंसी हुई हैं। एक डायरेक्ट फंसी हुई है, दूसरी इनडायरेक्ट फंसी हुई है। जब तक ये क्लियर नहीं होगी वो वाली आएगी नहीं। ये चीज है। तो आप लोग पढ़ते रहिए, खुश रहिए और जहां भी आपको कहीं पे भी मौका मिल रहा है भर्तियों का तो अप्लाई जरूर कीजिए। मध्य प्रदेश में एक छोटा सा मौका बना हुआ है क्योंकि एमपीटेट वहां पर आ गया है और एमपीटेट के बेसिस पर वहां पर भी आगे चल के एक मेन एग्जाम होगा। जैसे बिहार में स्टेट होता है ना, उसके बाद एग्जाम होता है, तो ऐसे ही मध्य प्रदेश में एक छोटा सा मौका बना है। और जो है उत्तर प्रदेश में गहमा गहमी चली रही है, बहुत ज़्यादा ना सही, थोड़ी बहुत वैकेंसीज दे के जरूर कुछ लीपा पोती सरकार जरूर मुझे लग रहा करती हुई नजर आएगी। बहुत ज़्यादा वो बिहार की तर्ज पर तो नहीं होगा कि शिक्षा का बिल्कुल कायाकल्प ही हो जाएगा, उसकी तो उम्मीद कमी है मुझे उत्तर प्रदेश सरकार से, लेकिन थोड़ी बहुत वैकेंसीज वहाँ पर भी जरूर होंगी। और डी ट्रिपल एस बी में वैकेंसीज होंगी दिल्ली में, और केंद्रीय विद्यालयों में जैसा कि 2-3 साल में एक बार वैकेंसी आती है, पिछली 2022 में आई थी, अब अगली भर्ती आएगी, तो आप ये इन चीज़ों के लिए कुछ तैयार रह सकते हैं। ये कुछ आगामी भर्तियां हैं। तो बेस्ट ऑफ लक सभी स्टूडेंट्स को। जो बच्चे बैचेज में जुड़ना चाहते हैं, नीचे स्क्रीन पे नंबर है, आप फोन कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सटीक और बेहतर जानकारी के लिए।